Hello friends, welcome back to my channel Gain Brain with Himanshi Rishi. आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे generalenglish का बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक जो कि है Active and passive voice. इस टॉपिक से आपको डेफिनेटली जो 10 नंबर का आपका EMRS के एग्ज़ाम में generalenglish का पार्ट है, डेफिनेटली उससे आपको एक क्वेश्चन देखने को मिलेगा ही मिलेगा। एक से अधिक मतलब दो भी क्वेश्चंस आपको देखने को मिल सकते हैं, but one is definitely there. So ये वीडियो का सेकंड पार्ट है। इससे पहले मैं general rules, basic rules discuss कर चुकी हूँ। एक्टिव से पैसिव को हम कैसे बदलते हैं। मोर ओवर मैंने ये भी डिस्कस किया था, आई रिमेंबर, कि बेसिक रूल्स अगर हमारा वर्ब प्रेजेंट टेंस में है उसको हम पैसिव में कैसे बदलेंगे। सो, अगर अभी तक आपने पार्ट वन की वीडियो नहीं देखी है इसी टॉपिक की, आई वुड सजेस्ट पहले आप वो देखिए फिर आप ये देखिएगा, तभी आपको ये टॉपिक ज़्यादा अच्छे से समझ में आएगा। और उस पार्ट वन है जो इस टॉपिक का, उसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन पे डाल दिया है। मोर ओवर मैंने पूरी प्लेलिस्ट बना रखी है generalenglish की, प्लेलिस्ट का भी लिंक मैं डाल देती हूँ, उसमें भी आपको देख, देखने को मिल जाएगी वो वीडियो। वैसे अलग से भी मैं डाल दूँगी एक्टिव पैसिव के फर्स्ट पार्ट की। सो, आगे बढ़ने से पहले let me just tell you one thing, अगर आप मेरे चैनल पे न्यू हैं please do subscribe it. Video पसंद आए तो ज़रूर कमेंट सेक्शन में बताइएगा एंड लाइक ज़रूर करिएगा। सो, जैसा कि मैंने आपको बताया शुरू में ही कि प्रेजेंट टेंस के रूल्स मैंने आपको बता दिए हैं कि एक्टिव से पैसिव में कैसे चेंज किया जाता है। सबसे पहले मैंने ये डिस्कस किया था, उसके बाद प्रेजेंट टेंस का। सो, जल्दी से हम प्रेजेंट टेंस को डिस्कस कर लेते हैं, क्यों रिवाइज हो जाएगा। मोर ओवर जो पास्ट टेंस आज हम डिस्कस करेंगे वो ज़्यादातर रूल्स उसके 90% प्रेजेंट टेंस की तरह ही सेम टू सेम है। सो, सबसे पहले प्रेजेंट में भी जो हम डिस्कस करेंगे वो है सिंपल प्रेजेंट टेंस। ठीक है, अब हमें पता कैसे चलेगा कि सेंटेंस सिंपल प्रेजेंट टेंस में है? बहुत सिंपल सा वे है, वर्ब के थ्रू। हमेशा जो टेंसेस है वो वर्ब के ऊपर ही डिपेंड होता है, है ना। वर्ब ही टेंस है, एक्शन। तो अगर हमारा वर्ब वी वन है या तो वी वन के साथ एस ई एस लगा है, ये हमें बताता है कि verb I mean sentence simple present tense में है। अगर यहाँ पे आई की जगह शी होता तो राइट्स आता, आई है तो इसलिए वी वन आया है राइट। सो आप सेंटेंस देखिए, आई राइट अ लेटर। अब इसको हमें पैसिव में बदलना है। पैसिव में कैसे बदलेंगे? अगर आपको रूल याद है फर्स्ट वीडियो का, फर्स्ट पार्ट का, जो अ लेटर है ये क्या है हमारा ऑब्जेक्ट। सो पैसिव में हमारा ऑब्जेक्ट क्या बन जाता है, सब्जेक्ट। सो अ लेटर अब हमारा सब्जेक्ट बन गया, इससे शुरू होगा ये सेंटेंस। सो अ लेटर Is written by me, ठीक है। सो सिंपल प्रेजेंट का क्या रूल है, या तो इज आएगा, या तो एम आएगा, या तो आर आएगा, और उसके साथ आएगा वी थ्री। हमेशा एक बात याद रखना, हमेशा हमेशा simple, I mean not in simple but present tense हो गया, पास्ट हो गया, फ्यूचर हो गया, पैसिव में हमेशा वी थ्री ही आती है, ठीक है। और एक और रूल मैंने आपको बताया था, पैसिव में हमेशा बाय आपको देखने को मिलेगा प्रोनाउन। सो नेक्स्ट रूल की तरफ चलते हैं, प्रेजेंट कंटिन्यूअस। ये सब मैं करा चुकी हूँ बट हम रिवाइज कर रहे हैं, ठीक है। प्रेजेंट कंटिन्यूअस अगर हमारा टेंस है उसका क्या रूल होगा, या तो इज होगा, या तो एम होगा, या तो आर होगा, और उसके साथ क्या लगेगा, बीइंग। ये चीज़ याद रखने वाली है, B E I N G, being लगेगा किसके साथ, अगर हमारा सेंटेंस कंटिन्यूअस में है। अब पता कैसे लगेगा सेंटेंस कंटिन्यूअस में कैसे है, I N G से। जो I N G है ना, ये दर्शाता है कि सेंटेंस कंटिन्यूअस में है। और प्रेजेंट में कैसे है, एम लग गया, एम की जगह इज हो सकता है, एम की जगह आर भी हो सकता है, बहुवचन में आर होगा। पास्ट है तो वॉज वर आ जाएगा, है ना। अब इसे हमें पैसिव में कैसे बदलेंगे, ये देखिए, अ लेटर है तो सब्जेक्ट अब हमारा अ लेटर बन जाएगा, ऑब्जेक्ट अ लेटर है ना एक्टिव में, तो सब्जेक्ट अब हमारा अ लेटर बन जाएगा। सो अ लेटर से स्टार्ट होगा। कितने लेटर है, एक ही लेटर है, तो इसलिए हम यहाँ पे लिखेंगे इज, और I N G है तो हमेशा बीइंग आएगा और हमेशा फिर वी थ्री आएगा बीइंग के बाद। So a letter is being written. फिर मैंने आपको बताया था बाय तो लगेगा ही लगेगा, किसके द्वारा लिखा जा रहा है, आई, मेरे द्वारा। पैसिव में आई का क्या बन जाएगा, मी, है ना। ये रूल हम ऑलरेडी डिस्कस कर लिया, फिर से रिवाइज भी कर लिया, आई होप आप नहीं भूलोगे। नेक्स्ट देखिए present perfect. Present perfect tense क्या होता है? प्रेजेंट परफेक्ट टेंस में आपको या तो हैज़ देखने को मिलता है या तो हैव। सिंगुलर है तो आपको हैज़ दिखेगा, प्लूरल है बहुवचन है तो आपको दिखेगा हैव, ठीक है। और हैज़ हैव के साथ आपको क्या देखने को, अच्छा ये तो सेंटेंस की पहचान करने के लिए है। I have written a letter, हमें कैसे पता चला, इस हैव की वजह से, ठीक है। हैव है तो इसलिए हमें पता चला कि ये परफेक्ट है, प्रेजेंट परफेक्ट टेंस है। हमारा रूल क्या कहता है, हमारा रूल कहता है अगर परफेक्ट टेंस है, हैज़ हैव है, तो उसके साथ हमें कुछ नहीं लगाना, बस बीन लगाना है प्लस वी थ्री, ठीक है। I N G के साथ क्या लगता है, being, B E I N G, और हैज़ हैव के साथ क्या लगेगा, बीन। सो अ लेटर, एक ही लेटर की बात हो रही है ना, तो इसलिए यहाँ पे आएगा हैज़, और हैज़ हैव है तो बीन आ जाएगा, फिर written by me. I hope आपको ये चीज़ समझ में आई। अगर यहाँ पे बहुत सारे लेटर्स होते, आप देखिए अगर यहाँ पे एक लेटर नहीं बहुत सारे लेटर्स होते तो फिर यहाँ पे हैव आता, बट यहाँ पे एक ही लेटर की बात हो रही है, सिंगुलर है, तो हमेशा एक वचन के साथ क्या लगता है, हैज़ परफेक्ट में। लास्ट का देखिए sentence, she has eaten all the fruits. So इसको हम पैसिव में कैसे करेंगे? हमारा ऑब्जेक्ट क्या है, ऑल द फ्रूट्स। तो अब हमारा जो पैसिव में सेंटेंस है वो इसी से शुरू होगा। ऑल द फ्रूट्स, बहुत सारे फ्रूट्स की बात हो रही है, बहुवचन है, तो उसके बाद हम लगाएंगे हैव। अभी ही मैंने डिस्कस किया है ना, अगर सिंगुलर है तो हैज़, प्लूरल है तो have. So all the fruits have been eaten by her. She का बन जाएगा हर, आई का बन जाएगा मी, ही का क्या बनेगा, ही का हमने पहले डिस्कस किया, किया था हिम। नेक्स्ट है structure of past tense. So present तो मैंने पहले भी करा दिया था, रिवाइज भी कर लिया, अब ये और अच्छे से समझ में आएगा क्योंकि सेम सा ही है। सिंपल पास्ट सबसे पहले अभी हम डिस्कस करेंगे, ठीक है। हमें पता कैसे चलेगा कि ये सेंटेंस सिंपल पास्ट में है? वर्ब से। अगर सिंपल प्रेजेंट में है, मैंने आपको बताया था we one या तो वर्ब के साथ एस ई एस लग जाएगी, राइट नहीं तो राइट्स। अब पास्ट में होगा तो हमेशा याद रखना सिंपल पास्ट में हमेशा we to लगती है, ठीक है, वर्ब की सेकंड फॉर्म। तो इसलिए यहाँ पे आप देख सकते हैं रोट है, आई रोट अ लेटर। अब हम इसको चेंज कैसे, पहले रूल पढ़ते हैं। रूल क्या कहता है, सिंपल पास्ट में या तो वॉज लगेगा या तो वर, सिंगुलर है तो वॉज लगेगा, बहुवचन है तो वर लगेगा, और हमेशा फिर उसके बाद we three लगेगा, वर्ब की थर्ड फॉर्म। तो आप देखिए आई रोट अ लेटर का क्या हो जाएगा, अ लेटर हमारा सब्जेक्ट बन गया, वॉज रिटन बाय मी। अब यहाँ पे वॉज क्यों आ गया? वॉज इसलिए आया है क्योंकि यहाँ पे सिंपल पास्ट है। अभी हमने सिंपल प्रेजेंट में पढ़ा था इज आता है नहीं तो आर आता है, क्यों? क्योंकि वहाँ पे सिंपल प्रेजेंट में होता है ना टेंस, राइट नहीं तो राइट्स। अब यहाँ पे पास्ट सिंपल पास्ट में है, सो या तो वॉज आएगा या तो वर आएगा, आगे का बिल्कुल सेम ही है। सो एक ही लेटर की बात हो रही है तो इसलिए यहाँ पे वॉज आया और उसके बाद आ गया we three.
अब आप देखिए नेक्स्ट रूल जो कि है पास्ट कंटिन्यूअस, ठीक है। सो हम रूल देख लेते हैं। पास्ट कंटिन्यूअस में क्या होता है, या तो वॉज आएगा या तो वर आएगा। और मैंने आपको बताया था जब भी कंटिन्यूअस है, I N G है मतलब सेंटेंस में, तो हमेशा उसके साथ आ जाएगा being, B E I N G, being plus V three. यही पहचानने की इसकी ट्रिक है। जब भी सेंटेंस में आपको I N G दिख जाए तो बस आपके दिमाग में क्लिक कर जाना चाहिए कि इस सेंटेंस में तो पक्का बीइंग लगेगा और उसके बाद वी थ्री, ठीक है। सो आप देखिए, I was writing a letter, ये पास्ट कंटिन्यूअस है। कैसे पता चलेगा पास्ट कंटिन्यूअस है? पास्ट इसलिए पता चलेगा क्योंकि वॉज है यहाँ पे, और कंटिन्यूअस कैसे है? क्योंकि I N G है, है ना, इसलिए पास्ट कंटिन्यूअस है। So I was writing a letter, a letter हमारा ऑब्जेक्ट है, अब ये हमारा सब्जेक्ट बन जाएगा। A letter was being written, एक ही लेटर की बात हो रही है ना, सो वॉज और बीइंग तो मैंने आपको बताया ही था कि बीइंग, बीइंग तो आएगा ही आएगा। क्यों? क्योंकि यहाँ पे I N G है। बहुत सारे लेटर होते तो यहाँ पे वर आ जाता, बट एक ही लेटर है तो इसलिए वॉज है। अब चलते हैं अपने नेक्स्ट रूल की तरफ जो कि है पास्ट परफेक्ट। हमने प्रेजेंट परफेक्ट में क्या डिस्कस किया था? हैज़ और हैव। अब हैज़ और हैव का पास्ट टेंस क्या होता है? हैड। अच्छा, आपको ये चीज़ पता है, इज़ का पास्ट टेंस होता है वॉज, are का पास्ट टेंस होता है वर। ऐसे ही हैज़ और हैव दोनों का पास्ट टेंस होता है हैड। तो जिस सेंटेंस में आपको हैड दिख जाए, बस कुछ नहीं करना, कुछ भी नहीं करना, हैड के साथ आपको बीन प्लस वी थ्री जोड़ देना है। वी थ्री तो आएगा ही आएगा। सो अगर हैड है तो बस बेसिकली आपको बीन लगा देना है उसके साथ, ठीक है। एग्जाम्पल देखते हैं और अच्छे से समझ में आएगा। I had written a letter, so had है, रूल क्या कहता है, बीन लग जाएगा। A letter had been written by me. So इसमें हमें ना ये नहीं देखना होता कि जैसे हम उसमें देखते थे प्रेजेंट में सिंगुलर है तो हैज़ आएगा, प्लूरल है तो हैव आएगा। इसमें हमें वो सब देखने की ज़रूरत नहीं है। हमेशा पास्ट टेंस में सिंगुलर में भी हैड होता है और पास्ट में आई मीन प्लूरल है तब भी हमारा हैड ही होगा, ठीक है। So a letter had been written by me. अब इसके कुछ एग्जाम्पल्स हैं, डिस्कस करते हैं। She played hockey, इसको हमें चेंज करना है पैसिव में। सो प्लेड आ गया, वर्ब की सेकेंड फॉर्म है ना, इसमें I N G आ रहा है ना, इसमें हैज़ हैव है ना, इसमें हैड है, ठीक है, और ना ही इसमें सिंपल प्रेजेंट है ना, इसमें एस ई एस भी नहीं लग रहा ना, तो ये सिंपल पास्ट है। पास्ट है ना, प्ले का पास्ट टेंस होता है प्लेड। सो क्या रूल कहता था, हॉकी हमारा सब्जेक्ट बन गया, अब यहाँ पे वॉज आएगा, क्यों? क्योंकि पास्ट टेंस में है और गेम के साथ हमेशा past tense, I mean game के साथ हमेशा सिंगुलर लगता है। हॉकी वर नहीं होगा, hockey was played. So hockey was played by her. Next देखिए, रामू मेड कुकीज़। अब ये कौन सा है, पढ़ के ही पता चल जाना चाहिए कि ये पास्ट टेंस है। पास्ट में भी कौन सा, ना इसमें I N G है ना इसमें हैड है, तो ये है सिंपल पास्ट टेंस, है ना। Ramu made cookies, so cookies were made by Ramu. Were क्यों आया अब यहाँ पे, सोचिए वर क्यों आया ये, क्योंकि बहुत सारी कुकीज़ है, बहुवचन है, इसलिए वर आया है। अगर सिर्फ एक ही कुकी की बात होती ना तो फिर यहाँ पे आता वॉज, ठीक है। So cookies were made by me. तो हमेशा जो वॉज है, वर है, इज है, आर है या फिर हैज़ हैव है, हमेशा ये वचन के हिसाब से होता है, नाउन के हिसाब से। सिंगुलर है या फिर प्लूरल है, एक वचन है या फिर बहुवचन है। आई वॉज प्लेइंग चेस, क्या है? I was playing chess. कौन सा सेंटेंस है ये? वॉज प्लेइंग आ गया तो ये पास्ट कंटिन्यूअस है, है ना। सो इसको पैसिव में कैसे बदलेंगे? चेस, अब चेस के साथ सिंगुलर लगेगा तो वॉज आ गया। और मैंने आपको बताया था जहाँ पे I N G दिख जाए तो सोच लेना कि यहाँ पे आएगा being. So chess was being, V three आ गया, प्लेड, फिर by me, simple. Next, she had made painting, इसका क्या होएगा? हैड आ गया, हैड के साथ बताया था बीन आएगा। So painting had been made by her. Last देखिए, Rakhi had wash the utensils. So इसको हम कैसे चेंज करेंगे? Utensils had been washed by Rakhi, made नहीं होना चाहिए, sorry, washed by Rakhi. So I hope आप देख सकते हैं कि सिंपल प्रेजेंट और पास्ट के एकदम मिलते जुलते रूल है, बस वॉज वर इधर उधर लगा रखा है, है ना। अब हम डिस्कस करेंगे फ्यूचर टेंस। सो मैं आपको बताना चाहती हूँ एक चीज़, जो ज़्यादातर क्वेश्चंस आते हैं ना वो प्रेजेंट और पास्ट से ही आते हैं, ठीक है। या तो सिंपल से आ जाए, कंटिन्यूस से आ जाए, परफेक्ट से आ जाए, बट ज़्यादातर क्वेश्चन आते ही नहीं दोनों से है। फ्यूचर के सिर्फ दो ही टाइप्स हैं एक्टिव पैसिव में, वो भी देख लेते हैं। सिंपल फ्यूचर, ठीक है। सिंपल फ्यूचर में क्या होता है? विल, विल के साथ बी और उसके साथ वी थ्री लगेगा। अब आपको पता कैसे चलेगा कि सेंटेंस हमारा फ्यूचर में, पता कैसे चलेगा ये?
I will write a letter. So जो विल है, इससे विल क्या दर्शाता है? फ्यूचर टेंस, ठीक है, भविष्य काल। So I will write a letter, so a letter will be written by me. Object है हमारा अ लेटर, तो अभी ये हमारा क्या बन गया? सब्जेक्ट। रूल क्या कहता था? विल भी लग जाएगा, तो विल बी भी लगा दिया, विल बी, फिर V three written by me. Next देखिए, नेक्स्ट है future perfect tense. Future perfect में क्या लगता है? परफेक्ट है तो सोच लेना, या तो हैज़ आएगा या तो हैव, बट हमेशा विल के साथ हैव ही लगता है, ठीक है। सो हैज़ ना हमेशा सिंपल प्रेजेंट, हैज़ हमेशा प्रेजेंट परफेक्ट में आता है, ठीक है ना। पास्ट में आपको हैज़ दिखा, पास्ट में हैड आ जाएगा, फ्यूचर में विल के साथ हैव आता है। So I will have written a letter का क्या हो जाएगा? मैंने आपको बताया था जहाँ पे आपको हैव दिख गया बीन आ जाएगा, और जहाँ पे आई एन जी दिख गया वहाँ पे being, B E I N G. So a letter will have been written by me. They will have done the work. So will have आ गया, हैव आ गया, तो सोच लेना क्या आएगा, been. The the work will have been done by them. They है तो दे का क्या बन जाएगा, देम। ये हम ऑलरेडी फर्स्ट पार्ट के वीडियो में डिस्कस कर चुके थे, प्रोनाउंस हम कैसे बदलते हैं। यहाँ पे एक नोट है, verbs in future continuous and perfect continuous can't be changed into passive voice. So future continuous और परफेक्ट कंटिन्यूअस के जो वर्ब्स है वो पैसिव में नहीं बदले जाते। सिंपल लैंग्वेज में बस फ्यूचर के सिर्फ यही दो रूल्स हैं। अब हम क्वेश्चंस जो डिस्कस करेंगे ये प्रीवियस ईयर के बेस्ड हैं, ठीक है, कि एग्जाम में ऐसे क्वेश्चंस आ रखे हैं। अब आप देखिए कि आप इन्हें सॉल्व कर पा रहे हैं या नहीं। So change the following into passive voice. Active में हमें सेंटेंस दिया है ये, इसको हमें पैसिव में बदलना है। We have already done the exercise. So ये हमारा क्या है, द एक्सरसाइज ऑब्जेक्ट। तो ये देख लो, अब ये सब्जेक्ट बनेगा हमारा। सो ए ऑप्शन तो काट ही दो क्योंकि ये ऑलरेडी से स्टार्ट है, है ना। So the exercise has already been, has क्यों आएगा? The exercise has already been, yes ये हो सकता है। क्यों? क्योंकि ये एक्सरसाइज के साथ लगा है। हमेशा अनकाउंटेबल नाउन्स जिन्हें हम काउंट नहीं कर सकते, या फिर गेम्स के साथ, एक्सरसाइज, इनके साथ हमेशा सिंगुलर लगेगा। सो द एक्सरसाइज हमारा अब सब्जेक्ट बन गया। द एक्सरसाइज हैज, हैज क्यों आया? क्योंकि ये हैव वाला है। Already been done by us, we है ना, तो वी, वी का क्या बन जाएगा, अस। तो ये हमारा सेंटेंस हो सकता है। सी ऑप्शन भी देखते हैं।
The exercise had been, अरे हैड बीन क्यों आएगा, हैड बीन तो सिर्फ हैड के साथ आता है, तो ये तो गलत है। The exercise is already done by us, is भी क्यों आएगा, वो तो सिंपल प्रेजेंट के साथ आता है, तो बचा एक ही option, B is the correct answer here, right. Next, change the following into the passive voice. इसको अब हमें पैसिव में बदलना है। Bidhan had addressed the question well. So जो हमारा यहाँ पे ऑब्जेक्ट है वो क्या है, द क्वेश्चन, ठीक है, ये हमारा क्वेश्चन है, ये हमारा ऑब्जेक्ट है द क्वेश्चन। अब ये हमारा सब्जेक्ट बनेगा। So well question had been addressed by Bidhan, ऐसा तो नहीं है, ये एडवर्ब है, तो वेल से तो बिल्कुल नहीं स्टार्ट होएगा। The question has been addressed well by Bidhan, ये भी नहीं होगा। क्यों? क्योंकि यहाँ पे तो हैड आया है और हैड के साथ हमने पढ़ा था कि हमेशा हैड के साथ हैड बीन आता है। अब सी ऑप्शन देखिए, the question had been addressed well by Bidhan. So yes, यही हमारा करेक्ट आंसर होगा, सी ऑप्शन। नेक्स्ट देखिए, change the following into passive. Passive में बदलना है। हेन ले एग्स, ठीक है, और ये क्वेश्चन dsssb में आ चुका है, पीजीटी फीमेल सेकंड शिफ्ट में 2021 वाले एग्जाम में। सो हेन ले एग्स, तो अब जो हमारा एग्स है ये हमारा बन जाएगा सब्जेक्ट, चारों ही एग्स से स्टार्ट हो रहे हैं, ठीक है। अब ले है तो पहले तो देखो कौन से टेंस में है, ये सिंपल प्रेजेंट में है ना, इसमें आई एन जी आ रहा है, पास्ट में भी वर्ब की सेकंड फॉर्म भी नहीं आ रही ना, इसमें हैज आ रहा है, तो ये सिंपल प्रेजेंट में है। So eggs are laid by hens हो सकता है ये, एग्स वर, वर क्यों आएगा, वर तो आएगा ही नहीं, बी ऑप्शन कट गया। Eggs will be, will be क्यों आएगा, विल तो है ही नहीं, विल के साथ आता है विल बी, और बीइंग भी नहीं आएगा, क्यों, क्योंकि वो तो सिर्फ आई एन जी के साथ आता है। सो ए हमारा करेक्ट आंसर है। खुद से आप देने की कोशिश करिए आंसर मेरे से पहले। ये भी dsssb सेकेंड शिफ्ट का फीमेल के एग्जाम में आया था 21 वाले। अब इसको ना देखो, पढ़ो question, select the correct active from the sentence, active form हमें बताना है। सो ये हमें पैसिव में दिया हुआ है sentence, a letter was written by Rita. पता कैसे चला कि पैसिव में है, एक तो क्वेश्चन में भी दिया है, ऑल्सो बाय रीटा, हमेशा पैसिव में बाय होता है। अभी हम, हमने किसी में भी नहीं पढ़ा कि एक्टिव में बाय है, है ना। हमेशा जो भी sentence by Rita, by me, by her, by him, ये पैसिव दर्शाता है, ठीक है।
अब हम इसे चेंज कैसे करेंगे? A letter was written by Rita, इसको एक्टिव में करना है। सो आप देखो वॉज रिटन आ गया तो डेफिनेटली वॉज आया है तो ये किसका है? पास्ट का। अब ना ये आई एन जी वाला है तो कंटिन्यूअस भी नहीं है, ना ही इसमें हैड है तो ये परफेक्ट भी नहीं है। बचा क्या? बचा सिर्फ सिंपल पास्ट, है ना। सो सिंपल पास्ट में देखिए क्या होता है, सेकंड फॉर्म आती है। किसमें राइट की सेकंड फॉर्म किसमें? वॉज राइटिंग बिल्कुल नहीं होगा। बी ऑप्शन हैड रिटन बिल्कुल नहीं होगा। सी में हैज़ रिटन ये भी नहीं होगा, हैज़ रिटन क्यों होगा, वो तो हैज़ हैव के साथ आता है। बचा क्या? रोट, है ना, डी ऑप्शन। तो जो डी ऑप्शन है यही हमारा करेक्ट आंसर है, Rita wrote a letter. I hope आप मेरे से पहले आंसर दे दिया होगा आपने। ये भी पीजीटी में आ रखा है एग्जाम में question, the hunter killed the lion. First video में ऐसा क्वेश्चन एग्जाम्पल मैंने आपसे डिस्कस किया था, देखो एग्जाम में आया है ये वाला एग्जाम्पल मिलता जुलता। The hunter killed the lion, तो द लायन हमारा क्या बन जाएगा? सब्जेक्ट। किल्ड है, है ना, ना आई एन जी है, ना हैज़ हैव है, ना हैड है, और किल्ड है तो पास्ट टेंस है, तो देख लो सिंपल पास्ट में है, ऐसे समझना है हमें। The lion would be, would be क्यों आएगा, ये तो हमने पढ़ा ही नहीं, वुड बी तो होता ही नहीं, विल बी होता है फ्यूचर में। The lion killed the hunter, अरे इसमें तो मतलब ही बदल गया कि लायन ने हंटर को मारा, ऐसा तो बिल्कुल भी नहीं हुआ। सी है the lion will be, will be क्यों आएगा, विल बी तो सिर्फ विल के साथ आता है फ्यूचर में, ये तो पास्ट में है। डी ऑप्शन देखिए, the lion was killed by the hunter, बिल्कुल डी ही हमारा करेक्ट आंसर है। द लायन वॉज, है ना, यही हमारा सब वो था ना, प्लूरल है तो वर आ जाता, सिंगुलर है सिर्फ एक ही लायन मरा है तो इसलिए was killed by the hunter. So आज की वीडियो में बस इतना ही था। आई होप ये वीडियो आपको पसंद आई हो, वैल्यूएबल लगी हो। कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा कैसी लगी ये वीडियो। कोई डाउट है आप अपना डाउट भी लिख सकते हैं। And thank you so much for watching the video. Have a good good day.